नमस्कार, मैं हूँ राम किंकर सिंह। दिल्ली तक की खास पेशकश में आपका स्वागत है। आपको बता दें कि दिल्ली नगर निगम का जो सिविक मुख्यालय है, यहाँ पर अब तैयारियाँ अपने अंतिम चरण में है और मेयर, डिप्टी मेयर और साथ ही साथ स्टैंडिंग कमेटी के वो छह सदस्य जो सदन से चुनाए जाएंगे, उनके चुनने के लिए जो सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। साथ ही साथ बैलेट बॉक्स बना दिए गए हैं। सफ़ेद, हरे रंग और पिंक कलर के बैलेट बॉक्स बनाए गए हैं ताकि किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन पार्षदों के अंदर न रहे कि किस पोस्ट के लिए कहां पर वोट देना है और कोई भी वोट इनवैलिड या खराब ना जाए। अगर बात करूं महापौर की तो बैलेट बॉक्स होगा सफेद कलर का, हरे रंग का जो बैलेट बॉक्स है वह उप महापौर यानी डिप्टी मेयर के लिए है और साथ ही साथ स्टैंडिंग कमेटी के वो छह मेंबर जिनका चुनाव सदन से होना है, इसका कलर होगा पिंक। तो ये कोड है, कलर का कोड है और ऐसा इसलिए ताकि किसी भी तरह का कोई कंफ्यूजन नए नवेले पार्षदों को ना हो। इन सब के बीच आपको खास तौर पर बता दें कि पार्षदों को बाकायदा अलग अलग पार्टियों ने ट्रेनिंग भी दी है कि उनका कोई भी वोट जाया ना जाए, बेकार ना जाए, लिहाजा वह अपने तौर पर उनको वर्कशॉप भी दी गई है, चाहे वो आम आदमी पार्टी के एक सौ चौंतीस हों और चाहे वो एक सौ पाँच जीते हुए पार्षद हों बीजेपी के। और साफ तौर पर अलग अलग पार्टियां अपने तरह से मशक्कत करेंगी। जिस तरह से बहुमत है, बहुमत में आम आदमी पार्टी आगे है, लिहाजा माना जा रहा है कि मेयर का पद आम आदमी पार्टी को जाएगा, उप महापौर का पद भी आम आदमी पार्टी ले जा सकती है। साथ ही साथ स्टैंडिंग कमेटी के जो छह सदस्य चुने जाने हैं उसमें कांटे की टक्कर है। अब देखना यह है कि उसमें बीजेपी कितना सदस्यों को बिठा पाती है और माना जा रहा है कि तकरीबन तीन से चार जोन ऐसे हैं जहां पर बीजेपी अगर ठीक से आ जाए तो जाहिर तौर पर जो स्टैंडिंग कमेटी का चेयरमैन है वह जो है उसके खाते में जा सकता है। हालांकि ये कयास है कि इसका पलड़ा भारी होगा, कौन इसमें ढीला पड़ जाएगा और किसके वोट जो है ठीक नहीं होंगे, तो ऐसे में हमें लगता है कि इंतजार करना चाहिए। और यही वजह है कि दिल्ली तक आपको लगातार पल पल की खबर दे रहा है कि तैयारियां पूरी हो चुकी हैं, साथ ही साथ लाइव स्ट्रीमिंग भी होगी इसकी और साथ ही साथ लगाए गए हैं सीसीटीवी कैमरे के जरिए इन बैलेट बॉक्स को रखा गया है और अलग-अलग रंगों में जो जीते हुए पार्षद हैं वो आएंगे और अपना वोट करेंगे। पार्षद सबसे पहले जो है ओथ लेंगे यानी शपथ होंगे और उनको उनका आईडी, जो पार्षद का एक आईडी होता है, उस आईडी को म्युनिसिपल सेक्रेटरी ऑफिस से हर पार्षद को भेज दिया गया है, फोटो और नाम के साथ भेजा गया है और साफ तौर पर जब वो शपथ लेंगे उसके बाद वह पार्षद कहलाएंगे संवैधानिक तौर पर और उसके बाद ही जो है मेयर का इलेक्शन होगा, उसके बाद उप महापौर का इलेक्शन होगा और आखिर में जाकर स्टैंडिंग कमेटी के छह मेंबर चुने जाने का इलेक्शन होगा। तो माना जा रहा है कि ग्यारह बजे ये सारी कार्रवाई पूरी हो जाएगी और शाम तक मेयर, उप महापौर और स्टैंडिंग कमेटी के चेयरमैन तो बाद में होगा, लेकिन छह सदस्य जो चुने जाएंगे उनका चुनाव होने में दोपहर सुबह 11 बजे से लेकर के शाम तक का वक्त लग सकता है। सारी तैयारियां जोरों पर है। म्यूनिसिपल सेक्रेटरी ने अपने तरह से तैयारी कर ली है और साथ ही साथ इलेक्शन ऑफिस से कुछ लोगों को बुलाया भी गया है, निमंत्रण दिया गया है ताकि वो आएं और यहाँ पर जो कार्रवाई हो रही है वो उनकी नज़र में रहे और वो उसे बाकायदा देखें, क्योंकि जो स्टैंडिंग कमेटी के छह मेंबर्स होंगे उनका चुनाव प्रेफरेंशियल वोटिंग के आधार पर होगा। लिहाजा किस तरह का प्रेफरेंस बनेगा यह सब कुछ निर्णय लेने का काम इलेक्शन कमीशन के लोग अब तक करते आए हैं। अब देखना यह है कि प्रेफरेंशियल वोटिंग किस आधार पर होती है और किस आधार पर वो जो है चुने जाते हैं। तो साफ तौर पर बने रहिए हमारे साथ, फिर हाजिर होंगे और साथ ही साथ पल पल की जानकारी आपको दिखाते रहेंगे।